Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने employment चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे और उसमें कुछ नई टर्म्स देखेंगे जो कि हमारे लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है। अगर हम इंडिया में रहते हैं और पढ़ाई कर रहे हैं बारहवीं की, की बारहवीं की तो हमें ये टर्म्स पता होनी चाहिए क्योंकि एग्जाम्स में आ सकती है और इसके अलावा आपको एक नॉलेज भी देगी ये टर्म्स जब आप जानोगे। तो कौन सी ऐसी टर्म्स है गाइस जो हमारी नॉलेज को इंक्रीज करेगी employment चैप्टर में? तो सबसे पहली टर्म है गाइस Jobless Growth. जैसा कि ये नाम है Jobless and Growth, जॉबलेस एक नेगेटिव वर्ड है बट ग्रोथ एक पॉजिटिव वर्ड है। जॉबलेस होकर ग्रोथ हो रही है देश में, ये कैसी बात हुई? सो गाइस सबसे पहले तो आप मुझे बताओ एक देश की ग्रोथ किस चीज़ से जज करी जाती है? एक देश की ग्रोथ जज करी जाती है वहाँ की जीडीपी से, राइट? जीडीपी किसे बोलते हैं? Gross domestic product. अब ये क्या है? ये गाइस होता है कि हमारे देश में कितना गुड्स एंड सर्विसेज बन रहे हैं उसकी मनी वैल्यू को जीडीपी कहते हैं, राइट? अब अगर देश के अंदर प्रोडक्शन बढ़ रहा है, सर्विसेज के सर्विसेज बहुत प्रोड्यूस हो रही है, सब कुछ अच्छा हो रहा है, तो ये हमारी ग्रोथ को दर्शाता है। लेकिन जॉबलेस होकर ऐसा कैसे हो सकता है कि गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन बढ़ रहा हो? तो गाइज ऐसी सिचुएशन जब लोगों को employment अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही लेकिन फिर भी उस देश में प्रोडक्शन एक हाई स्पीड पर है, लोग घरों में बैठे हैं, काम नहीं है, लेकिन प्रोडक्शन एक हाई स्पीड पर है, ऐसी सिचुएशन को Jobless Growth कहा जाता है। तो ऐसा कैसे हो सकता है? <coughs> समटाइम्स ऐसा हो सकता है गाइस जब आप हम लोग मशीन्स यूज करते हैं, चीज़ों को मशीनों से बना रहे हैं और लोग घरों में बैठकर बेरोजगार बैठे हैं, तो उसे Jobless Growth कहते हैं। So jobless growth refers refers to a situation when the economy is able. कौन सी सिचुएशन है? जब एक इकोनॉमी एबल है किस चीज के? To produce more goods and services. Economy बहुत गुड्स एंड सर्विसेज बना रही है without a proportionate increase in employment opportunity, यानी कि हमारे देश में employment अपॉर्चुनिटी नहीं बढ़ रही लेकिन प्रोडक्शन बढ़ रहा है, तो उसे हम Jobless Growth कहते हैं। अब एक डेटा है गाइस जिसे मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ये थोड़ा सा आपकी बुक में भी गिवन होगा, मतलब थोड़ा सा नहीं पूरा डाटा गिवन होगा, मैंने थोड़ा डाटा लिया ताकि आपको इसको ये डाटा के थ्रू समझा सकूं। जैसे 1997 यानी कि 1997 से 2000 के बीच में हमारी जीडीपी थी 6.1%, लेकिन उस समय पर employment कितनी थी? हमारी employment अपॉर्चुनिटी 0.98 थी। उसके बाद क्या हुआ, हमारी employment बढ़ी 0.98 से 2.28 हो गई, लेकिन जब जीडीपी हमारी बराबर ही रही 6.1 पे। लेकिन उसके बाद जब 2005 से 10 के बीच की अगर बात करें गाइस, तो हमारी जीडीपी एकदम छलांग लगाई 8.7 पर, बढ़ गया, देश में प्रोडक्शन बढ़ गया, लेकिन हम लोग 0.28 पर आ गए employment अपॉर्चुनिटी के मामले में, यानी कि लोगों को रोजगार हम नहीं प्रोवाइड करा पा रहे और उसके मुताबिक हमारे यहाँ पर जीडीपी बहुत तेजी से बढ़ी। तो ये कौन सी सिचुएशन है? Jobless Growth. लोगों को employment अपॉर्चुनिटी मिल नहीं रही है, लेकिन हम लोग प्रोडक्शन बड़ी तेजी से कर रहे हैं, इसे हम बोलते हैं Jobless Growth. उसके बाद हमारी जीडीपी डाउन गई और लेकिन हमारी employment अपॉर्चुनिटी 1.12 पर आ गई, तो ये एक पॉजिटिव है, लेकिन जीडीपी तो कम चली गई। तो आपको पता चला Jobless Growth किसे कहते हैं। अब इसके बाद गाइस बात करेंगे कि एक इकॉनमी में कितने सेक्टर होते हैं जहां पर काम किया जाता है। तो दो टाइप के सेक्टर्स होते हैं। First is the formal sector, जिसे हम ऑर्गेनाइज सेक्टर कहते हैं। ये कौन सा सेक्टर होता है? जहां पे 10 या 10 से ज़्यादा लोग काम करते हैं उसे फॉर्मल सेक्टर कहा जाता है। और इनफॉर्मल एंड अनऑर्गेनाइज सेक्टर किसे कहते हैं? जहां पर 10 लोगों से कम लोग काम करते हैं तो इसे अनऑर्गेनाइज सेक्टर कहते हैं। तो गाइस अगर हम बात करें फॉर्मल सेक्टर की, तो फॉर्मल सेक्टर में 10 या उससे ज़्यादा लोग हायर करे जाते हैं और इनको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलते हैं जो एक सरकारी तरीके से, जैसे सोशल सिक्योरिटी हो गया या फिर इनके ऊपर लॉ एप्लीकेबल हो जाता है, तो जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको भी थोड़ी सी सिक्योरिटी रहती है कि ये लोग एक ऑन पेपर रिकॉर्ड पर काम करते हैं। लेकिन इनफॉर्मल सेक्टर्स जहाँ पे 10 लोगों से कम लोग काम करते हैं, वो सेक्टर में कोई भी सोशल सिक्योरिटी नहीं रहती है, कभी भी जॉब से निकाल दिया जाता है। तो जनरली जैसे छोटे-मोटे काम जब खोले जाते हैं ऑन पेपर नहीं होते, तो उसे इनफॉर्मल एंड अनऑर्गेनाइज सेक्टर कहते हैं। सबसे पहली बात गाइस देखो, हमारे यहाँ पर फॉर्मल सेक्टर सबसे कम है और इनफॉर्मल सेक्टर जो है वो ज़्यादा बड़ा है, यानी कि सबसे ज़्यादा लोग इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं। वो आपको इस आंकड़ों से पता चल जाएगा। देखो टोटल 2011-12 के डेटा में हमें ये पता चलता है कि 473 मिलियन पीपल हमारे यहाँ पर काम कर रहे थे, यानी कि कितने लोग थे जिनको काम मिल रखा था, 473 मिलियन वर्कफोर्स थी, जिसमें से अगर हम बात करें 443 जो है गाइस वो टोटल जो है इनफॉर्मल सेक्टर में काम कर रही थी, सिर्फ 30 मिलियन पीपल थे जो फॉर्मल सेक्टर में काम कर रहे थे। तो ये बड़ी हैरानी की बात है कि फॉर्मल सेक्टर में सिर्फ 30% वर्कफोर्स काम कर रही है, जबकि four, four forty three million, thirty percent नहीं, thirty million and four forty three million जो है वो इनफॉर्मल सेक्टर में है। अब अगर हम इसे मेल और फीमेल में डिवाइड कर दें, जैसा कि हमारे बुक में डाटा गिवन है, तो मेल 24 मिलियन थे इन फॉर्मल में और 6 मिलियन सिर्फ वुमेन है। हालांकि कम से, अ, कम है औरतों की संख्या फॉर्मल सेक्टर में, आदमी लोगों की ज़्यादा है। लेकिन इनफॉर्मल की बात करें तो 306 हमारे मेल हैं एंड फीमेल कितनी है 137, और टोटल मिलाकर 443 गाइस हमारे इनफॉर्मल सेक्टर में मिलियन लोग काम कर रहे हैं। और टोटल हमारे वर्कफोर्स कितनी थी उस समय पर 473 मिलियन। तो आप देख सकते हो कि फॉर्मल सेक्टर में बहुत कम परसेंटेज है, बहुत कम लोग हैं जो काम कर रहे हैं, जबकि इनफॉर्मल सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा काम कर रहे हैं। अब इसके बाद अगर हम बात करें गाइस टोटल, मतलब एक तरीके से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा संख्या में हमारे यहाँ पर इनफॉर्मल सेक्टर देखने को मिलता है। अब इसके बाद थर्ड जो चीज़ है गाइस वो है इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स। इसे क्या मतलब ये है क्या? देखो आपने दो सेक्टर पढ़े, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल। अब इनफॉर्मलाइजेशन किसे कहते हैं? ये वो सिचुएशन होती है जब हमारी वर्कफोर्स जो है वो इंक्रीज होती जाती है in the informal sector. So informalization of workforce is a situation where the proportion of workforce in the informal sector increases, यानी कि इनफॉर्मल सेक्टर में वर्कफोर्स इंक्रीज हो रही है तो उसे हम इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स बोलते हैं। यानी कि ऑर्गेनाइज सेक्टर में, फॉर्मल सेक्टर में नहीं बढ़ रही, बल्कि किस सेक्टर में बढ़ रही है? इनफॉर्मल सेक्टर में बढ़ रही है। ओके, इसके बाद बात आती है गाइस Casualisation ऑफ वर्कफोर्स। तो Casualisation ऑफ वर्कफोर्स बहुत सिंपल सी टर्म है, जब लोग वेज employment छोड़, मतलब वेज employment में रेगुलर सैलरी से निकलकर या सेल्फ employment से निकलकर कैजुअल कामों में आते हैं। कैजुअल मैंने आपको बताया था employment किसे कहते हैं, जहाँ पर कोई भी सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स वगैरह नहीं होते, वहाँ पे मूव ऑन होते हैं तो उन्हें Casualisation कहते हैं। जैसा नाम है ना Casualisation ऑफ वर्कफोर्स, यानी कि लोग Casualisation की तरफ बढ़ रहे हैं। कहाँ से बढ़ेंगे? हमारे पास आप, आप सबने पढ़ा होगा पिछली वीडियो में कि सेल्फ employment होता है पहला, दूसरा रेगुलर सैलरीड होता है, थर्ड Casualisation होता है। तो जब लोग सेल्फ employment और रेगुलर सैलरी से मूव ऑन होके Casualisation में आते हैं तो उसे Casualisation ऑफ वर्कफोर्स कहते हैं। Is a process of moving from self employment and regular salaried employment to casual wage work. So ये गाइज uh, हमारे देश में ऐसा हो रहा है कि लोग ऐसे uh, मतलब रेगुलर सैलरी तो आपको पता है जहाँ पे सोशल सिक्योरिटी वगैरह रहती है, तो लोग वहाँ से मूव ऑन होके कहाँ आ रहे हैं? कैजुअल में। क्यों आ रहे हैं? जस्ट बिकॉज आपको पता होगा कि आने का मकसद क्या है, पैसा जहाँ मिलेगा वहाँ हम नजर आएंगे, है ना। वही बात होगी, जहाँ अच्छा सैलरी पैकेज मिलेगा वहाँ पे लोग काम करेंगे। तो ये एक मेन रीज़न हो सकता है मेरे हिसाब से। बाकी गाइज ये हमारा डेटा था जो हमें जानना ज़रूरी था। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा, और अगर कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर मेरी आइडिया tabita massey पूछ सकते हो। Thank you.